अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my youtube channel. जी हाँ दोस्तों, आज आप लोगों को तो मालूम हो गया होगा फ़्लाइट जो खुलने वाली थी वो खुल गई है और जाने आने के लिए flight booking ticket start हो गया। जी दोस्तों, आज मैं इसी मौजू पे बात करना चाहता हूँ, आप बने रहिए वीडियो में, मैं आगे चल के आपको बताता हूँ कैसे क्या करना है और क्या किसने किस बारे में, कौन जाएगा कौन आएगा, सबके बारे में इंशाल्लाह पूरी डिटेल तफसीर के साथ पूरा बताऊँगा। और दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ, जो लोग मेरे चैनल पर नए हो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों जो आप लोगों को समझ में आए या ना समझ में आए तो आप मुझे बताइए, कमेंट भी कीजिए, आपको किस मौजू पर वीडियो चाहिए, किस बारे में क्या सवाल आपका है, क्या आप बताएंगे, उसी बारे में इंशाल्लाह आपको आगे चल के पूरी वीडियो बना के पूरी डिटेल दूंगा इंशाल्लाह। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ जो एयर इंडिया एक्सप्रेस ने ट्विटर अकाउंट पे अपने ट्वीट करके बताया है कि flight ticket booking start हो गई है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी खुशखबरी तो आ गई है सब लोगों के लिए जो दो वैक्सीन लगवा ली हैं। इंडिया से सऊदी आना के लिए रियाद या दम्माम के लिए फ़्लाइट खुल गई है और आना चाहते हैं तो आ सकते हैं, बुकिंग आप कर सकते हैं इंडिया से। और मैं बताना चाहता हूँ इस video में जी, इंडिया से जो लोग कौन कौन से लोग आ सकते हैं, कौन कौन से लोग नहीं आ सकते हैं और किस शहर से आ रही है फ़्लाइट, मतलब किस एयरपोर्ट से, कहाँ कौन जगह से रियाद आएगी या दम्माम में आएगी, सब के बारे में इंशाल्लाह पूरी डिटेल्स के साथ मैं बताऊंगा। और दोस्तों मैं ये भी बताना चाह रहा हूँ कि जो ट्वीट करके फ़्लाइट के बारे में बताया है एयर इंडिया एक्सप्रेस ने, क्या बताया उसके मौजू पे मैं बता रहा हूँ, आप video में गौर से देखिए। चलिए मैं आपको लेके आगे चलता हूँ, जैसे ने ट्विटर पे क्या ट्वीट करके बताया। देखिए मेरे डिस्प्ले पे जो शो हो रहा है, देखिए किस लोगों के लिए ये फ़्लाइट बताई है कि कौन-कौन लोग आ सकते हैं, कहाँ से आ सकते हैं और कब आ सकते हैं। जी दोस्तों देखिए लिखा क्या है, booking are open flight fly between India and Riyadh. देखिए ये इंडिया से और रियाद या दम्माम दोनों के लिए है। अभी अगले मैं फ़ोटो दिखा रहा हूँ, ये देखिए दम्माम के भी है, देख रहे हैं, ये देखिए दम्माम भी है, बुक नाउ लिख के आया है सब। देखिए कौन कौन से लोग बुक कर सकते हैं। अभी देखिए लोग भी सवाल ये भी कर रहे हैं कि एजेंट के ज़रिए वो भी फंस जा रहे हैं कि एजेंट बता रहा है कि सऊदी फेयर एयरलाइंस जा रही है उससे करवा लो। भैया वो भी करवा सकते हैं, लेकिन वो उसका टिकट बहुत महंगा है। अभी एयर इंडिया का मामला ये फ्लाई इंडिया वो फ़्लाइट जो है सऊदी की, उससे बेहतर इसका टिकट है, तो उससे सस्ता भी है। लोग कितने परेशान हैं, जब से कोरोना आया सब लोग परेशान है, कैसे आया जाए कैसे जाया जाए, उस सब परेशान है, सबके पास पैसे खर्च हो रहे हैं, सब सेव करना चाह रहे हैं, पैसे बचाना चाह रहे हैं, लेकिन खर्चा हो रहा है, उसके लिए वो आना चाह रहे हैं। तो आप पैसा अगर आपको बचाना है तो आप इंडिया एक्सप्रेस जो है इंडिया एक्सप्रेस फ़्लाइट है, उसको आप उस उनके वेबसाइट पे जाके आप उसको सर्च करके बुकिंग टिकट कर सकते हैं। और देखिए कौन कौन से लोग कर सकते हैं, मैं बताता हूँ। ओनली रेजिडेंट परमिट होल्डर, यानी इकामा होल्डर और वैलिड एग्जिट री एंट्री वीज़ा, और जिसका अकामा है, जिसके अकामा में वैलिडिटी है, यानी अकामा खलास नहीं हुआ है, वो आ सकते हैं। और दूसरा वो है भी कि जो विज़िट वीज़ा पे आना चाह रहे हैं वो भी आ सकते हैं और जा सकते हैं एग्ज़िट टिकट लेके, और एंट्री जो है उनका सिस्टम विज़िट वीज़ा वाले वो भी आ सकते हैं। लेकिन वो कौन आ सकते हैं, वो है receive both dose of Covid vaccine. जी दोस्तों, जो सऊदी के अंदर दोनों वैक्सीन लगवाए होंगे, दोनों वैक्सीन यानी बोथ डोज, यानी जो कोरोना की दोनों डोज लग रहे हैं, तो अगर सऊदी के अंदर आप लगवाएं वही आ सकते हैं, जा सकते हैं डायरेक्ट फ़्लाइट से। और जो लोग बात ये भी सवाल करते हैं कि आ, मेरा तो एक लगा है, मेरा नहीं लगा है, उसके बारे में हम पिछली वीडियो में बनाया, आप मेरी पिछली वीडियो जाके देखेंगे, इंशाल्लाह आपको पूरी फुल डिटेल मिल जाएगी इस बारे में, कौन लोग आ सकते हैं कौन लोग नहीं आ सकते। लेकिन जो सऊदी के अंदर लगाए हैं वही लोग यहाँ पे आ सकते हैं, वो भी आ सकते हैं, उनका सिस्टम अलग है, तो उसको मैं पिछली वीडियो में जाके देखें वो आपको पता चल जाएगा। और देखिए ये जो saudi Arabia में दोनों डोज लगवाएँ वही लोग आ सकते हैं। और पूरी जानकारी के लिए लिखा है नीचे देखिए, from more detail visit blog air India express dot in, इस पर आप जाएंगे पूरा आपको डिटेल मिल जाएगी। मैं तो रिसर्च करके आपके पूरी डिटेल मैं बता रहा हूँ कौन से कहाँ सर, कौन शहर से कौन लोग आ रहे हैं। देखिए एयर इंडिया एक्सप्रेस का चार्ट लगा है, कहाँ से उड़ेगी और कहाँ कब उड़ेगी, कहाँ से कहाँ तक उड़ेगी, सब पूरा इसमें डिटेल लिखा है। कोझिकोड टू रियाद, देखिए यहाँ से आ जाएगी वेडनेसडे को, यानी बुधवार के दिन वो आ सकती है। और ये तिरुवनंतपुरम से रियाद आएगी वो थर्सडे को, यानी खमीस के दिन, यानी जुमेरात के दिन। और कोची रियाद और कन्नौर कोची से ये सैटरडे को आएगी, यानी शनिचर को। और ये देखिए कोची टू रियाद लिखा है, और ये आने जाने का इनका है, ये मंडे को जाएगी और आएगी दोनों। और ये देखिए, और मैं आपको आगे लेके चलता हूँ दम्माम के बारे में। देखिए इंडिया के बारे में, इंडिया टू दम्माम ये कैसे बुकिंग नाउ है, इनका भी सेक्टर कहाँ से है। देखिए कोझिकोड, उसके बाद दम्माम, मैंगलोर कोझिकोड फ्राइडे को, यानी जुम्मा के दिन ये बेंगलोर से मैंगलोर से भी उड़ेगी और दम्माम दम्माम से मैंगलोर भी जाएगी। और देखिए तिरुवनंतपुरम से दम्माम आएगी और दम्माम जाएगी संडे को दिन, यानी अतवार के दिन। और देखिए कोची टू दम्माम, यानी दम्माम टू कोची, यानी ये ट्यूसडे के दिन आएगी जाएगी, ट्यूसडे के दिन।
यानी मंगल के दिन। और देखिए यहाँ पे भी यहाँ नीचे लिखे सो हो गया है कि ओनली रेसिडेंट परमिट होल्डर, यानी जो अकामा होल्डर वही आ सकते हैं। यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में लिखा है इकामा holder and valid exit re entry visa वाले, यानी who can receive both dose COVID nineteen vaccine from Saudi Arabia are permitted to re entry Saudi Arabia from India. जी दोस्तों, इसमें यह भी लिखा है जो दोनों सेम सेम जो मैं पैसे पीछे बातें बताया हूँ कि ये दोनों डोज वाले जो सऊदी के अंदर लगवाए हैं वही लगवा के जा सकते हैं और आ सकते हैं। बहुत लोग परेशान भी हैं कि मैं कैसे जाऊं घर, बहुत लोग परेशान हैं मैं कैसे आऊं घर से सऊदी। अब भाई अब सबके लिए रोज़ी रोटी भैया सबकी जो लगी थी सब कोरोना के दौर में या महामारी जब से आया तब से लोग सब परेशान हैं। तो इंशाअल्लाह अब आगे चल के सब परेशानी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। दुआ कीजिए सब ख़त्म हो जाए। और देखिए सऊदी के अंदर आज की डेट में जो कोरोना मरीज़ आए थे वो कम से कम होते चले जा रहे हैं। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते के यानी एक हफ़्ता दस दिन के अंदर में वो सीधे डाउन हो जाएंगे, अभी अब एकदम ख़त्म हो जाएंगे। और देखिए मैं भी ये स्कूल के मौजू बात करना चाहता हूँ। जो स्कूल सऊदी में है वो कल से खुल गया है, कल से खुल गया है। और बड़े लड़कों का और छोटे लड़कों का अभी ऐसा सिस्टम कुछ नहीं है, लेकिन बड़े लड़कों का जो दोनों वैक्सीन लगवाएँ उनको अलग क्लास में, और जो एक वैक्सीन लगवाए उनको अलग क्लास में, और जो नहीं लगवाए हैं उनको ऑनलाइन होगा। ऐसा सिस्टम अभी कुछ मिलने आया है। तो कल से स्कूल भी खुल जाएगा इंशाअल्लाह। पूरी जो हालात हैं इंशाअल्लाह सब पहले जैसी आम हो जाएंगी। दुआ कीजिए बस सब ख़त्म हो जाएँ वबाएँ। और दोस्तों अगर मेरे चैनल पे आप अगर नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट जैसे मैं बताया हूँ कि आप कमेंट नहीं करते, कमेंट बताइए आपको क्या समझ में आया क्या नहीं समझ में आया, और लोगों के साथ शेयर भी कीजिए ये बात मेरी वीडियो को, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इंशाअल्लाह फिर मैं अगली वीडियो के साथ जल्द मिलूँगा, उसके लिए दुआ कीजिएगा। इंशाअल्लाह मैं फिर इंशाअल्लाह आपको वीडियो से साथ अगली बार मिलूँगा। या अल्लाह, सलाम सलाम अलैकुम।